Hello friends, welcome to my channel Seetu Patel tips for women. और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे तोतलेपन की समस्या को दूर करने के लिए धनिए के दो प्रयोग हम बताएंगे। प्रयोग काफ़ी कारगर हैं और ये प्रयोग बहुत ही आसान है, जिससे तोतलेपन में काफ़ी लाभ मिलेगा। फ्रेंड्स, बच्चों का तोतलापन तो काफ़ी अच्छा लगता है सभी को, लेकिन अगर बच्चे बड़े होने के बाद भी तोतला तोतली भाषा में बात करते हैं और बड़े होने के बाद भी उनका तोतलापन नहीं जाता है तो ये एक अच्छी बात नहीं होती है। बच्चे यदि स्पष्ट शब्द नहीं बोल पा रहे हैं तो ये प्रयोग आपके लिए काफ़ी कारगर होगा और जल्द से जल्द आप ये प्रयोग करें, यानी कि कम उम्र में भी अगर ये प्रयोग आप करते हैं तो बड़े होने तक वो स्पष्ट भाषा में बात करने लगेंगे। फ्रेंड्स, अगर छोटे बच्चे हैं, यानी कि बहुत ही छोटे बच्चे जो होते हैं, जब वो बोलना सीखते हैं तब वो तोतली भाषा में बात करते हैं तो ये एक स्वाभाविक है। लेकिन अगर बच्चे बड़े हो गए हैं, आठ साल, नौ साल, दस साल, बारह साल तक भी बच्चे अगर तोतली भाषा में बात करते हैं तो ये अच्छी बात नहीं होती है। और इसी के लिए हम एक प्रयोग बताएंगे जिससे उनका तोतलापन धीरे धीरे कम हो जाएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो ये प्रयोग हम इसके पहले ये बता देना चाहते हैं कि उन बच्चों को स्पष्ट शब्दों का उच्चारण करना सिखाएं, उनका प्रोनाउंसिएशन ऐसा कराएं कि वो हर शब्द को सही ढंग से बोल सकें। अगर आप रोज़ाना इसकी प्रैक्टिस उनको करवाते हैं तो उनका तोतलापन धीरे धीरे कम होगा। इसके साथ आप ये दोनों प्रयोग उनके ऊपर करिए, इससे भी काफ़ी लाभ होगा। तो फ्रेंड्स, आपको 30 ग्राम धनिया लेनी है, धनिया आपका आप पाउडर ले सकते हैं, और और 10 ग्राम आपको अमलताश लेना है। अमलतास का गूदा आपको लेना है। ये आपको किसी भी किराना स्टोर में मिल जाएगा, पंसारी की दुकान में आपको मिल जाएगा। तो अमलतास का आपको गूदा लेना है और दोनों को आप मिलाकर पीस कर इसकी तीन चम्मच आपको एक गिलास पानी में घोल कर दो महीने तक इससे कुल्ला करना है। दोनों चीज़ों को मिक्स कर लीजिए, तीस ग्राम धनिया और अमलतास दस ग्राम, दो दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और तीन चम्मच आपको एक गिलास में घोलना है और उससे आपको दो महीने तक कुल्ला करना है। ये प्रयोग अगर आप रेगुलर करते हैं और साथ ही बच्चों को स्पष्ट उच्चारण कराते हैं, बच्चे के साथ साथ अगर बड़ों को भी तोतलापन है तो उस पर भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। उनका तोतलापन धीरे धीरे कम हो जाएगा और वो स्पष्ट भाषा में बात करने लगेंगे। चलिए फ्रेंड्स, दूसरा प्रयोग हम बताते हैं। हरा धनिया आपको लेना है और उसको पीस कर पानी के साथ उसको छान लीजिए, पानी के साथ उसको पीसना है और फिर छान लीजिए उसे। और छानने के बाद आपको आधा चम्मच भुनी हुई फिटकरी, यानी फिटकरी को आप थोड़ा सा भून लीजिए और वो फिटकरी आपको इसमें मिलाना है और रोज़ इससे कुल्ला करना है। प्रतिदिन जब ये आप प्रयोग करते हैं तो इससे भी आपके तोतलेपन में काफ़ी लाभ मिलेगा। फ्रेंड्स, ये प्रयोग काफ़ी कारगर है और तोतलेपन के लिए आप ये प्रयोग कर सकते हैं। तो ये आप कराइए और ध्यान रखिए कि ये पानी आपको पीना नहीं है, सिर्फ इससे कुल्ला करना है, तो इससे आपको लाभ होगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।